दोस्तों, 1 सितंबर 2018 को इंडिया पोस्ट ने अपनी नई service India post payment bank को लॉन्च किया था और उसी के साथ लॉन्च की थी अपनी मोबाइल बैंकिंग ऐप। तो आज इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप India Post Payment Bank की मोबाइल ऐप की मदद से अपना डिश और मोबाइल किस तरीके से रिचार्ज कर सकते हैं और ऐप के अंदर और कौन-कौन से फैसिलिटी है जिसकी मदद से आप बिल पेमेंट कर सकते हैं ऐप की मदद से। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और इसके लिए मैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लेकर जाऊंगा और आपको ऐप के जरिए बताऊंगा कि किस तरीके से आप स्टेप बाय स्टेप मोबाइल और डिश रिचार्ज और बाकी के बिल पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो आप अपने सामने आइकन देख रहे हैं ये India Post Payment Bank की मोबाइल बैंकिंग ऐप का आइकन है और चलिए इसको टच कर लेते हैं और ओपन कर लेते हैं। दोस्तों इससे पहले मैं एक वीडियो में बता चुका हूं कि आप India Post Payment Bank की ऐप के ऊपर किस तरीके से अपना अकाउंट बना सकते हैं और India Post Payment Bank का फ़ायदा क्या है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख सकते हैं और IPPB के बारे में डिटेल में आप जान सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हमारी जो ऐप ओपन हो चुकी है, हमें यहाँ पर अपनी एम पिन डालने के लिए कहा जा रहा है। मैं अपनी एम पिन यहाँ पर डाल लेता हूँ और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों एम पिन डालने के बाद ऐप का जो फर्स्ट इंटरफेस है वो ओपन हो गया है। हमें यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई दे रही हैं, view statement, send money, pay bill और सर्विस। तो अगर दोस्तों हम मोबाइल और डिश रिचार्ज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर पे बिल ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों जैसे ही मैंने पे बिल ऑप्शन पर क्लिक किया तो हमारे सामने एक मेन्यू ओपन हो गया। हमें यहाँ पर रिचार्ज करने के लिए अलग अलग तरह के ऑप्शन मिल रही है। सबसे पहले है इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि हम बिजली का बिल पे कर सकते हैं। उसके बाद है मोबाइल पोस्ट पेड। आपने यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर आपका जो मोबाइल कनेक्शन है वो पोस्ट पेड कनेक्शन है तो आपने सेकेंड ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन अगर आपका मोबाइल कनेक्शन प्रीपेड है तो आपने बिल्कुल नीचे आप देखिए रिचार्ज की आपको ऑप्शन दिखाई दे रही है, आपने उस आइकन पर क्लिक करना है। उसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप ब्रॉडबैंड के बिल की पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, गैस और वाटर बिल पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर एक mobile recharge की बात कर रहे हैं तो हम जो नीचे वाला जो आइकन है जहाँ पर लिखा हुआ है रिचार्ज, उसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपसे आपका जो मोबाइल का ऑपरेटर है, सिम का जो ऑपरेटर है वो आपसे पूछा गया है। हम यहाँ पर टच कर लेते हैं और आपके सामने एक लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो मान लीजिए आपका जो मोबाइल कनेक्शन है वो BSNL का है, तो यहाँ पर आपने सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपने अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। तो दोस्तों ये जो मैंने मोबाइल नंबर एंटर किया है ये एक डमी मोबाइल नंबर है। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम तो हमने जितनी भी अमाउंट का रिचार्ज करना है वो यहाँ पर फिल कर देनी है। मान लीजिए मैंने हंड्रेड रुपीज़ का रिचार्ज करना है, लेकिन उसके साथ आपको एक रेड बटन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर लिखा है व्यू प्लान्स। तो आप इस कंपनी के जितने भी प्लान हैं वो देख सकते हैं। तो अगर आपने कोई प्लान जहाँ यहाँ से चूज़ करना है तो उसको आप चूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा बाद में यहाँ पर नीचे आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना है जो कि आपका IPPB का अकाउंट नंबर होगा। तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक इस तरह का कंफर्मेशन का मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि आपका जो ऑपरेटर है वो है बीएसएनएल और आपका जो मोबाइल नंबर है, ये जो मैंने डमी मोबाइल नंबर डाला हुआ है ये वाला, और उसके बाद जो अमाउंट है और उसके बाद आपका जो अकाउंट नंबर है वो आपको दिखाई देगा। इसके ऊपर यहाँ पर आपने सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है और दोस्तों आपको आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी मिल जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करने के बाद आपका जो रिचार्ज है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके साथ दोस्तों अगर हम आपको डिश रिचार्ज की बात करें तो यहाँ पर आप फिर से पे बिल के ऑप्शन के ऊपर आ जाइए और यहाँ पर डीटीएच रिचार्ज पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से आप अपना ऑपरेटर चूज़ कर लीजिए। जैसे कि डिश टीवी है तो यहाँ पर आप अपना जो आपकी जो सब्सक्राइबर आईडी होती है, जो आपको आपके डिश की आईडी मिली होती है, यहाँ पर फिल कर लीजिए और यहाँ पर आप अमाउंट जो है वो फिल कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ से अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए और फिर से आपको एक ओटीपी मैसेज मिल जाएगा। और जैसे ही आप ओटीपी मैसेज को फिल कर लेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे, आपका जो डिश होगा वो रिचार्ज हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इस तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Skill Teacher को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए Skill Teacher. नमस्कार।